हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने hds tutorial पर स्वागत है। आज हम लोग क्लास सेवन का नागरिक का क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। ओके, चैप्टर वन, और चैप्टर वन का नाम है लोकतंत्र। तो वीडियो के साथ बने रहिए और कहीं पर दिक्कत होगा तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। तो देखिए, पहला नंबर पहला नंबर का क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला नंबर देखिए, खालिस्तान में राजा लोगों पर शासन करते थे, तो इसका आंसर हो जाएगा राजतंत्र। ओके, राजतंत्र में राजा लोगों पर शासन करते थे। फिर देखिए सेकेंड नंबर, खालिस्तान में लोकतंत्र का प्रत्यक्ष रूप है, तो इसका आंसर हो जाएगा स्विट्जरलैंड में लोकतंत्र का प्रत्यक्ष रूप है। फिर देखिए नेक्स्ट तीसरा नंबर, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का विचार खालिस्तान के सिद्धांत पर आधारित है, तो इसका आंसर है समानता। ओके, यहाँ पर जो खालिस्तान है उसमें भरना है समानता। फिर देखिए चौथा नंबर, लोकतंत्र में सभी वयस्क नागरिकों को खालिस्तान देने का अधिकार होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा मत। ओके, लोकतंत्र में सभी वयस्क नागरिकों को मत देने का अधिकार होता है। फिर देखिए next five number, five number का क्वेश्चन है, जनता मतदान करके खालिस्तान का चयन करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा सरकार। ओके, जनता मतदान करके सरकार का चुनाव करती है, इसे नोट कर लीजिए। हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट सेकेंड नंबर देखिए, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला नंबर देखिए, समानता के लिए किन्हीं तीन कानूनी प्रावधानों को लिखें। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा, समानता के लिए तीन कानूनी प्रावधान निम्नलिखित हैं। क नंबर देखिए, कानून की नज़र में हर व्यक्ति समान है। इसका अर्थ यह है कि देश के सभी लोगों को कानून का पालन करना अनिवार्य है, चाहे वह साधारण मजदूर हो या फिर कोई अधिकारी। फिर देखिए नेक्स्ट ख नंबर, हर व्यक्ति को सार्वजनिक स्थानों पर जाने की स्वतंत्रता है। खेल के मैदान, होटल, दुकान तथा बाजार आदि में जाने से किसी व्यक्ति को रोका नहीं जा सकता। फिर देखिए ग नंबर, अस्पृश्यता को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। क्लियर है, अस्पृश्यता मतलब छुआछूत को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। वर्तमान में यह प्रथा कहीं देखने को नहीं मिलती, इसका लगभग पूर्णतः उन्मूलन हो चुका है, मतलब आजकल लगभग लगभग ये खत्म हो चुका है। ओके, तो इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ेंगे सेकेंड नंबर की ओर। सेकेंड नंबर का क्वेश्चन देखिए, मध्याह्न भोजन योजना से क्या फायदा हुआ है? तो बताना है कि जो सरकारी स्कूल में, गवर्नमेंट स्कूल में दोपहर को जो खाना दिया जाता है, उस योजना से क्या लाभ हुआ है। तो इसका आंसर देखिए, मध्याह्न भोजन योजना के अंतर्गत सभी सरकारी प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक तथा सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को दोपहर का भोजन स्कूल द्वारा दिया जाता है। इस कार्यक्रम का प्रभाव काफ़ी सकारात्मक रहा। जैसे विद्यालयों में गरीब बच्चों के नामांकन दर में बढ़ोतरी हुई, विद्यालय में उनका ठहराव होने लगा। दोपहर को अपने बच्चों को खाना खिलाने के लिए काम छोड़कर घर आने वाली माताओं को इससे काफ़ी राहत मिली। यह कार्यक्रम जातिगत पूर्वाग्रहों को कम करने में सहायक हुआ है। तो इसे आप नोट कर लीजिए। इसके बाद हम बढ़ेंगे तीसरा नंबर की ओर। तीसरा नंबर का क्वेश्चन है, नागरिक अधिकार आंदोलन क्या है? तो बताना है कि नागरिक अधिकार आंदोलन क्या है। तो देखिए आंसर, एक आंदोलन जो संयुक्त राज्य अमेरिका में उन्नीस सौ पचास के दशक के अंत में प्रारंभ हुआ और जिसमें अफ्रीकी अमेरिकन लोगों ने नस्लगत भेदभाव को समाप्त करने और समान अधिकारों की मांग की। तो इसी को कहा जाता है नागरिक अधिकार आंदोलन। तो इसे नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं फोर नंबर की ओर। फोर नंबर का क्वेश्चन है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या है? तो बताना है कि सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या है। तो इसका आंसर देखिए, यह एक लोकतंत्रीय समाज का अत्यंत महत्वपूर्ण पहलू है। इसका अर्थ है कि सभी वयस्क यानी कि अठारह वर्ष एवं उससे अधिक आयु के नागरिकों को वोट यानी कि मत देने का अधिकार है, चाहे उनकी सामाजिक या आर्थिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो। इसे सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहा जाता है। तो इसे नोट कर लीजिए। इसके बाद हम बढ़ेंगे फाइव नंबर की ओर। फाइव नंबर का क्वेश्चन है, किसी सफल लोकतंत्र की दो विशेषताओं को बताएं। तो कोई भी सफल लोकतंत्र की दो विशेषता बताना है। तो देखिए आंसर, पहला विशेषता, लोकतंत्र आम लोगों की भलाई का मनोरथ रखता है। लोकतंत्र लोगों का, लोगों द्वारा और लोगों के लिए शासन है। लोकतंत्र में प्रभुसत्ता लोगों के हाथों में होती है, इसीलिए जनता प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से खुद ही शासक होती है। ओके, तो इसे नोट कर लीजिए। हम लोग देखते हैं इसका दो विशेषता बताना है। पहला विशेषता हो गया, बढ़ते हैं दूसरी विशेषता की ओर। देखिए दूसरी विशेषता, यह समानता के सिद्धांत पर आधारित है। लोकतांत्रिक शासन प्रणाली का मुख्य सिद्धांत समानता है। इसका मतलब केवल राजनीतिक समानता नहीं बल्कि आर्थिक और सामाजिक समानता भी है। लोकतंत्र में जाति, संपत्ति, धर्म या रंग के आधार पर राजनीतिक क्षेत्र में कोई भेदभाव नहीं किया जाता है, बल्कि सभी को विकसित होने के लिए समान अधिकार दिए जाते हैं। तो इसे आप नोट कर लीजिए। इसके बाद में बढ़ते हैं नेक्स्ट question answer की ओर। अब देखिए अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आइए चर्चा करें से है। ओके, आइए चर्चा करें से है। तो देखिए संविधान के प्रावधान समानता की स्थापना करते हैं, फिर भी समाज में असमानता क्यों व्याप्त है? तो बताना है कि संविधान के प्रावधान जो है वो समानता को स्थापित करती है, लेकिन भी समाज में आज भी असमानता है, क्यों? तो इसका आंसर देखिए, प्रायः कुछ लोगों के साथ असमानता का व्यवहार बस इस कारण होता है कि उनका जन्म किस जाति, लिंग या धर्म में हुआ है अथवा वे अमीर हैं या गरीब। जब लोगों के साथ किसी कारण से असमानता का व्यवहार किया जाता है तो उनकी गरिमा को ठेस पहुंचती है, उनके आत्मविश्वास में कमी आ जाती है। ओके, तो इसे नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी सफल लोकतंत्र की विशेषता उसके नागरिकों को मताधिकार एवं अन्य क्षेत्रों में प्राप्त समानता से है, चर्चा करें। ओके, तो ये भी चर्चा करें का क्वेश्चन है। तो देखिए उत्तर, यह समानता के सिद्धांत पर आधारित है। लोकतांत्रिक शासन प्रणाली का मुख्य सिद्धांत समानता है। इसका मतलब केवल राजनीतिक समानता नहीं बल्कि आर्थिक और सामाजिक समानता भी है। लोकतंत्र में जाति, संपत्ति, धर्म या रंग के आधार पर राजनीतिक क्षेत्र में कोई भेदभाव नहीं किया जाता है, बल्कि सभी को विकसित होने के लिए समान अवसर दिए जाते हैं। तो इसे नोट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। देखिए ये क्वेश्चन हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा इस चैप्टर का। ओके, आपके विद्यालय में गठित बाल संसद में किस तरह से लोकतांत्रिक प्रतिनिधित्व की प्रक्रिया का पालन किया जाता है, व्याख्या करें। तो बताना है कि स्कूल में भी बाल सदन का चयन किया जाता है, वो भी लोकतांत्रिक टाइप से ही किया जाता है। ओके, तो कैसे किया जाता है प्रक्रिया को बताना है। तो देखिए आंसर, इसका आंसर थोड़ा सा लंबा होगा। ओके, क्योंकि इसमें थोड़ा सा एक्सप्लेन करना पड़ेगा, व्याख्या करना है, तो थोड़ा सा लंबा आंसर होगा। बाल संसद का गठन विद्यालय में विद्यार्थियों में लोकतंत्र की समझ को विकसित करने का एक प्रायोगिक योजना है। इससे विद्यार्थियों में नेतृत्व करने, समस्या के समाधान ढूंढने, निर्णय लेने एवं सामाजिक एकता की भावना का विकास होता है। नीचे देखिए, झारखंड में प्रत्येक सरकारी विद्यालय में बाल संसद का गठन किया जाता है। बाल संसद में प्रधानमंत्री समेत ग्यारह मंत्री होते हैं। प्रत्येक का निश्चित कार्य निर्धारित होता है। बाल संसद के सदस्य विद्यालय के विकास के लिए किए जा रहे कार्यों की समीक्षा करते हैं। इनकी अपनी एक कार्य योजना होती है। बाल संसद में संसदों की अधिकतम संख्या अस्सी होती है, जो विद्यालय में नामांकित विद्यार्थियों की संख्या पर निर्भर करती है। तो इस तरीके से इसका आंसर कंप्लीट हो गया। थोड़ा सा लंबा है लेकिन लिख लीजिएगा, ज़्यादा हार्ड नहीं है, याद हो जाएगा। ओके, I hope आपको सब कुछ समझ में आया होगा। कहीं पर दिक्कत हुआ होगा तो मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और इसी प्रकार के मेरे सभी वीडियो देखने के लिए इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें और साथ ही यहाँ पर बेल आइकन को ऑल में क्लिक करें। इसके बाद H D S tutorial को टच करें, आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको प्लेलिस्ट पर टच करना है, आपके सामने कुछ इस तरीके का मेरा सारा प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा, class six seven eight nine subject wise और चैप्टर वाइज।